अस्सलामुअलैकुम, मैं जुलेखा अरफात जुलेखास किचन से। तो चलिए आज हम बनाते हैं बढ़िया सी बेहतरीन और डिफरेंट स्टाइल की मटन कीमा। आज की recipe का नाम है वाइट मटन कीमा। आप इसे ये भी कह सकते हैं या फिर खड़े मसाले वाला वाइट मटन कीमा कहिए, या फिर मुरादाबादी वाइट मटन कीमा कहिए, या फिर मिर्च कलिया कहिए। अरफात बराबर नाम लिया ना, क्योंकि अरफात मुरादाबाद के हैं तो उन्हें बराबर प्रोनाउंसिएशन पता है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की recipe विदाउट टाइम वेस्ट किए। साधारण यानी ऑर्डिनरी इंग्रेडिएंट से बनाते हैं आज की एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी डिश। चलिए, थिक बॉटम पैन, कढ़ाई या फिर पतीली लीजिए और उसके अंदर आधा कप तेल डाल दीजिए। ये गरम मसाले हैं, एक डांडी दालचीनी की, एक बड़ी इलायची, छः हरी इलायची, वन फोर्थ छोटे चाय का चम्मच काली मिर्च, थ्री फोर्थ छोटे चाय का चम्मच ज़ीरा, दो तेज पत्ता और छः आठ लौंग। ये सारे ये गरम तेल के अंदर डाल दीजिए और इसे तड़तड़ा जाने दीजिए। चूल्हा फास्ट पर ही रखिएगा। तकरीबन मैंने तीन साबुत लाल मिर्ची ली है जिसकी मैंने बीज निकाल लिए और मोटे मोटे पीस किए, और वो तीन से चार हरी मिर्चियों को मैंने मोटा मोटा पीस किया है और ये भी डाल दीजिए। और ये जो तेल है इसमें अच्छा फ्लेवर निकल जाने दीजिए, समझिए ना, दस बीस सेकंड तक इन्हें भी फ्राई कीजिए गरम मसालों के साथ। जब दस बीस सेकंड हो जाए तो वन फोर्थ के जी तकरीबन, समझिए ना, तीन मीडियम साइज़ की प्याज है, वन फोर्थ के जी, इसे स्लाइस करी हुई डाल दीजिए और इसे फास्ट आंच पर पकने दीजिए। बार बार चलाते रहें प्याज को, तब तक पकाएं जब तक प्याज है ना पिंकिश कलर नहीं हो जाती। जब कच्ची पक्की होती है और फिर जब हल्का सा कलर जब चेंज होने वाला होता है तब पिंकिश हो जाती है, बस वहां तक ही इसे फ्राई करना है। चलिए, प्याज सॉफ्ट हो चुकी है और हल्का कलर चेंज बस हो ही रहा है, पिंकिश हुआ है। तो मैं यहाँ पर डाल देती हूँ तकरीबन आधा किलो धोया हुआ नितारा हुआ कीमा है ये मटन का, और इसे बहुत अच्छे से डाल दीजिए और इसे सबसे पहले तो मिक्स कर लीजिए बहुत अच्छे से। जब कीमा अच्छे से मिक्स हो जाए तो नमक डाल दीजिए स्वाद अनुसार। मैंने आधा छोटे चाय का चम्मच डाला है और बहुत अच्छे से सबसे पहले तो मिक्स कर लीजिए। उसके बाद डाल दीजिए डेढ़ टेबलस्पून बारीक कटा हुआ लहसुन, एक टेबलस्पून बारीक कटा हुआ अदरक, डेढ़ टेबलस्पून भुना और दरदरा पीसा हुआ धनिया, साबुत धनिया, और इसे बहुत अच्छे से मिक्स कर लीजिए एक बार। वैसे ये खड़े मसाले वाला कीमा है तो यहाँ पर मैंने बारीक काटा हुआ लहसुन और अदरक डाला है। आप चाहें तो बारीक कटा हुआ अदरक लहसुन को स्किप करके दो टेबलस्पून पेस्ट डाल सकते हैं अदरक लहसुन का। चलिए यहाँ चूल्हा मैंने मीडियम कर दिया और दही वन फोर्थ कप डाल दीजिए और बार बार चलाते रहिए और तकरीबन एक डेढ़ मिनट तक पकने दीजिए, या तब तक पकाएं जब तक ये जो कलर है ना मटन का पूरी तरीके से चेंज नहीं हो जाता तब तक। और जब चेंज हो जाए, ये देखिए कलर चेंज हो गया है, तो मैं चूल्हा कर देती हूँ स्लो आंच और इसे ढक कर दम पर पकने दीजिए पंद्रह बीस मिनट, या तब तक पकाएं जब तक मटन नहीं हो जाता। अच्छा, अगर आपकी पतीली जो है वो मोटी बॉटम की है, थिक बॉटम की है, तो पानी डालने की ज़रूरत नहीं है। वही जो गोश्त का जो पानी है उसका खुद का छूटता है और जो दही है उसका भी पानी छूटेगा, तो उसके दरमियान में पक जाएगा आपका कीमा, पंद्रह मिनट में तो पक जाएगा। बट अगर आपको चाहिए तो आप वन फोर्थ कप से आधा कप जितना पानी डाल सकते हैं, और या फिर आप नए हो और आपको डर लग रहा है कि चिटक जाएगा तो तब आप वन फोर्थ कप से आधे कप के दरमियान में पानी डाल ही दीजिए और एक उबाल खिला के फिर स्लो आंच करके दम पे रखिए। आप चाहें तो कुकर में भी बना सकते हैं। इस समय आधा कप पानी डाल दीजिए और ढक्कन लगा दीजिए कुकर का और तीन चार सीटी खिलाकर फिर बंद कर दीजिएगा। पच्चीस से तीस मिनट हो चुके हैं, ये देखिए मैंने खोल लिया और अब आप देख लीजिए मटन गल गया है कि नहीं, वो तो ऑब्वियसली हो ही गया है। अच्छा, बीच में ना पंद्रह मिनट के बाद है ना, मैंने पहले एक बार खोलकर चेक कर लिया था, मेरी पतीली पतली है तो इसके लिए वो चिटक रहा था, पानी पूरा सूख चुका था, तब मैंने आधे कप से आ, कम पानी डाला और इसे एक उबाल खिलाकर फास्ट आंच पर फिर स्लो आंच करके फिर ढक के वापस रखा था। अब सॉरी, माफ़ी चाहती हूँ, वो वाला क्लिप आ, मैं शूट नहीं कर पाई किसी वजह से, माफ़ी चाहती हूँ। लेकिन आप भी पंद्रह मिनट के बाद चेक कर लीजिए, अगर लगे पानी डालने जैसा तो ज़रूर डाल दीजिएगा मेरी तरह, और अगर आपकी मोटी पतीली है तो डालने की ज़रूरत नहीं है, बट पंद्रह मिनट के बाद चेक कर लीजिएगा। अब आप देख सकते हैं थोड़ा सा भिजभिजा लग रहा है, तो चूल्हा कर दीजिए मीडियम आँच और ये जो भी बचा कुचा जो भी पानी आपको लग रहा है उसे सुखा लीजिए, या तब तक पकाएं जब तक तेल पूरी तरीके से छूट नहीं जाता। मीडियम आंच पर पकाइएगा। उसी दरमियान मैं हरी मिर्चियां डाल रही हूँ क्योंकि मैंने स्टार्ट में हरी मिर्चियां कम डाली थी, लेकिन तब भी ये आपने नहीं डालना है तो आप स्किप कर सकते हैं। मैंने स्लिट मारकर डाली है। अब जब देखें आपके तेल छूट चुका है और अच्छा सूख चुका है ये, तो यहाँ पर बारीक कटी हुई कोतमीर यानी कि हरा धनिया डाल दीजिए, चूल्हा कर दीजिए बंद और इसे है ना लंबी लंबी बारीक कटी हुई अदरक से गार्निश कीजिए और गर्मा गर्म अपने प्याले में निकाले सर्विंग डिश में और सर्व कीजिए रोटी पराठा फुल्का या बटर नान के साथ। वैसे इनमें से कुछ की recipe लिंक्स डिस्क्रिप्शन के अंदर है, आप वहाँ चेक कर लीजिएगा। बस इसमें दो ही चीज़ का आपने ख्याल रखना है कि हरी मिर्चियाँ और लाल मिर्चियाँ अपने स्वाद अनुसार डालें, आपने जितना स्पाइसी चाहिए उस हिसाब से मिर्चियों का इस्तेमाल करें। और दूसरी बात यह है कि जो पानी डालने वाला प्रोसीजर है उसे आप बराबर से देख लीजिएगा, क्योंकि अगर आपकी मोटी पतीली है तो जैसे मैंने कहा आपको ज़रूरत नहीं पड़ती, लेकिन पंद्रह मिनट के बाद चेक ज़रूर कीजिएगा। अगर लगे सूख रहा है तब भी आप वन फोर्थ कप से आधे कप के दरमियान में डालकर फिर बंद करके रख दीजिएगा दस पंद्रह मिनट के लिए। और चलिए अब मैंने गार्निश किया फिर से और इसे गर्मा गर्म मैं सर्व करती हूँ।
तो है ना मज़ेदार ये recipe. अगर आपको मेरी ये recipe अच्छी लगे तो लाइक कर दीजिए ये वाले वीडियो को, उससे ज़्यादा अच्छी लगे तो अपने फैमिली और फ्रेंड्स में ये वाले वीडियो के लिंक ज़रूर फॉरवर्ड कीजिएगा। अगर आप ये recipe बनाएं तो मेरे साथ कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर कीजिएगा, मुझे आपके कमेंट्स पढ़ने बहुत अच्छे लगते हैं। फिर से हाजिर होंगे एक नई शानदार दमदार recipe के साथ। अंटिल then take care, अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।